हेलो दोस्तों, और कैसे आप सभी लोग? मैं आप सबका अपना Avinash, आप लोग के अपने YouTube channel the talent Guru में आप सभी लोग का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं दोस्त आप सभी लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे, बिंदास होंगे और आप लोग की पढ़ाई भी बेहतर तरीके से चल रही होगी। जैसा कि भैया आप सभी लोग जान रहे हैं कि हम लोग कंटिन्यू जो हमारा क्लास ये ctet का टॉपिक वाइज हम पढ़ रहे हैं, जिसमें हमने बहुत सारी चीज़ें कंप्लीट कर ली हैं और आपने उससे रिलेटेड जो प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन पूछे गए आप लोगों ने उसको भी देखा है। ठीक है, जो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं किसमें भैया? दिसंबर, दिसंबर और जनवरी में जितने सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं सभी क्वेश्चन को मैं लेके आता हूँ, और भी टॉपिक वाइज, जिसमें हम प्याजे पढ़े हैं क्या। सबसे पहले हमने पढ़ा विकास और वृद्धि दो नंबर का, दो नंबर का आता है क्या प्याजे, दो नंबर का आता है लेव वाइगोत्स्की, ठीक है, और एक पढ़े थे लॉरेंस कोहलबर्ग, एक पढ़ लिए हावर्ड गार्डनर। इतना कुछ हमारा कंप्लीट हो चुका है। आज हमारा होने वाला है क्या, आज देखेंगे लिंग पूर्वाग्रह होने वाला है, ठीक है ना, और क्या होने वाला है बालकेन्र्दित शिक्षा और समाजीकरण, ये तीन चार टॉपिक और प्रगतिशील शिक्षा। आज चार टॉपिक को मैं एक ही में लिया हूँ और सब जगह से एक एक नंबर आपको देखने के लिए मिलेगा। और ये जितने भी सारे क्वेश्चन आपको हैं ये भी दिसंबर और जनवरी में जो ऑनलाइन पेपर हुआ है ना उसी से है, आप उसमें ढूंढ के इस क्वेश्चन को देख सकते हैं। तो पहले मैं थोड़ा सा थ्योरी तो मैं अंदर पढ़ाया हूँ, अगर आप लोग पहले का थ्योरी देखे हुए तो इसको स्किप कर सकते हैं, और जो पहली बार चैनल पर आए तो आप इस थ्योरी को पहले देख लीजिए। इस थ्योरी को देख लेंगे तो जो अंदर की जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा आपको समझ में आएंगी और अच्छे से समझ में आएंगी ना। और भैया अगर वीडियो पसंद आता है तो थोड़ा शेयर और कर लिया करिए आप लोग, ठीक है। तो चलिए क्लास को हम स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या क्या चीज़ें होने वाली इसमें। तो पहला टॉपिक हमारा होने वाला है क्या, लिंग पूर्वाग्रह। अच्छा भैया लिंग पूर्वाग्रह होता क्या है, लिंग पूर्वाग्रह क्या होता है, इसको अच्छे से एकदम ध्यान से देखिएगा। थोड़ा सा मैं और बड़ा कर दे रहा हूँ, ठीक है, ताकि आप लोग को समझ में आता रहे और मैं धीरे धीरे ऊपर करके स्लाइड करता रहूँगा। और इससे रिलेटेड कितने सारे क्वेश्चन आए आपको देखने के लिए मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे पचपन आपको दिख रहा है, कितना दिख रहा है, पचपन दिख रहा है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि लगभग दो चार पॉइंट दो चार क्या होगा, दो चार पेज तो होगा आपका थ्री, और इसके बाद पूरा टोटल क्या होने वाला है, क्वेश्चन होने वाला है। तो लगभग पचास क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा। अब पांच ऐसे ग्राफ है जिसमें हम आपको समझाएंगे थ्री में ये क्या क्या चीज़ें हैं। तो चलिए बात को स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा क्या है, लिंग पूर्वाग्रह। क्या भैया, लिंग पूर्वाग्रह। लिंग पूर्वाग्रह होता क्या है, देखो मैं ज़्यादा समझाऊंगा नहीं, बस मैं पॉइंट एकदम डायरेक्ट दिखा दे रहा हूँ। सामाजिक संरचना सिद्धांत वाइगोत्स्की ने दिया है, तो वाइगोत्स्की का काम तो खत्म हो चुका है, आप सबको पता है। सृष्टि के शुरुआत से ही पुरुषों का बोलबाला रहा है, ठीक है। धर्म, शिक्षा, धर्म, शिक्षा, परिवार, व्यवसाय, यहाँ तक कि व्याकरण में भी महिलाओं के साथ क्या किया गया है, भेदभाव। तो पूर्वाग्रह होता क्या है, पूर्वाग्रह होता क्या है, पूर्वाग्रह आपको पता चल गया तो चाहे वो लिंग पूर्वाग्रह पूछे या किसी अवधारणा को पूर्वाग्रह से जोड़ के पूछे, आप उसको आसानी सॉल्व कर सकते हैं। साधारण अर्थ में कोई भी कथन बिना प्रमाण के, मतलब या तर्क के कहना क्या कहलाता है, पक्षपात। कोई भी चीज अगर प्रमाणित ना हो, उसके पीछे कोई तर्क ना हो, तो समझ ले वहां क्या है, पूर्वाग्रह।
ठीक है ना। तो उसी के सामने अगर लिंग जुड़ गया तो इसे क्या कहेंगे, लिंग पक्षपात कहते हैं। स्त्री या पुरुष के बारे में ध्यान दीजिए, स्त्री या पुरुष के बारे में इसे लिंग पक्षपात कहते हैं। स्त्री या पुरुष के बारे में कोई भी ऐसा कथन का आना जिसके लिए वैज्ञानिक या प्रमाणिक तर्क मौजूद नहीं हो, क्या कहलाएगा, लिंग पूर्वाग्रह कहलाएगा। ठीक है, जैसे क्या कहते हैं, लड़कियां केवल, लड़के केवल गणित पढ़ सकते हैं और लड़कियां केवल भोजन पका सकती हैं। तो हम कह रहे हैं कि ये लिंग पूर्वाग्रह उसे कहते हैं जो पूर्वजों द्वारा या पहले के लोगों के द्वारा जो मानसिकता थी, ठीक है ना, वही मानसिकता ही क्या कहलाती है, पूर्वाग्रह। और मानसिकता हमारे माइंड में कैसे बनता है भैया, जो चीज़ें हमारे सामने बार बार होती है, हमारे आसपास होती है, जिसको हम डेली देखते हैं अपने लाइफ में, वही हमारे मन मस्तिष्क में धारण हो जाती है और वही हमारा क्या है, पूर्वाग्रह बन जाता है। हमारे मन मस्तिष्क में धारण हो गया तो हमारा क्या है, पूर्वाग्रह बन गया, और उसी को हम लिंग पूर्वा कहते हैं, लिंग पूर्वाग्रह कहते हैं। जैसे आपके घर में कहीं आपके मोहल्ले में किसी एक आदमी ने चोरी किया, दूसरी चोरी भी उसी के नाम पर हुई, तीसरी चोरी भी उसी के नाम पर हुई, और चौथी चोरी होगी तो वह चोरी करे या ना करे, लेकिन फिर भी क्या होगा, एक पूर्वाग्रह बन गया, हमारे माइंड में एक ऐसा मानसिकता बन गई है कि जिसमें बार बार हम कहें कि अगली चोरी भी वही किया है, चाहे किया हो चाहे ना किया हो, लेकिन अगली चोरी का नाम उसी के ऊपर आएगा। तो ये क्या होता है, मानसिकता पर हमारे डिपेंड करता है। अच्छा, लिंग पूर्वाग्रह को दूर कैसे करेंगे कि लड़कों का काम लड़कियों को दे दिया जाए और लड़कियों का काम लड़कों को दे दिया जाए, तो इससे हम क्या है, लिंग पूर्वाग्रह खत्म कर सकते हैं। और लिंग पूर्वाग्रह खत्म करने के लिए क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, अभिभावक को भी सक्रिय होना पड़ेगा, ठीक है ना, और अध्यापक को भी सक्रिय होना पड़ेगा, ठीक है, समाज को भी सक्रिय होना पड़ेगा, तब जाके लिंग पूर्वाग्रह को हम दूर कर सकते हैं। बात समझ में आई? अच्छा, अगले पेज पे चलते हैं। अगला पेज देखिए, अगला पेज क्या कर रहा है, अगले पेज पे आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए, ये तो सामाजिक है, उसके बारे में हम थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं। लिंग, जब लिंग पूर्वाग्रह से क्वेश्चन आएगा तो जेंडर, तो वहां से क्या है आपको एक मिलेगा क्या, पक्षपात। ये क्या मिलेगा, पक्षपात, ठीक है ना। जेंडर पक्षपात आपको देखने के लिए मिलेगा एक ऑप्शन, और एक मिलेगा जेंडर, ठीक है ना, रूढ़िवादिता। क्या मिलेगा, रूढ़िवादिता। आपको भैया बस दो चीज़ों पर इस पर ध्यान देना है। ये दोनों ऑप्शन अगर एक साथ मिलेगा तो सही क्या होगा, रूढ़िवादिता। अगर ये नहीं मिल रहा है तो समझ लीजिए ये क्या होगा, सही होगा। तो जेंडर पक्षपात या जेंडर रूढ़िवादिता, दो ऑप्शन को पकड़ के रखिए। लिंग पूर्वाग्रह से कहीं भी कोई क्वेश्चन आए, इसी दो ऑप्शन में से एक ऑप्शन सही होगा। जब दोनों एक साथ होगा तो दूसरा वाला सही होगा, अगर दोनों में से अगर एक दिया है तो एक तो सही होगा, ठीक है ना। इन दोनों में सबसे महत्व किसको देंगे, सबसे महत्व इसको देंगे, उसके बाद इसको महत्व देंगे हम, ठीक है। तो चलिए आप इसको देख लेते हैं, थोड़ा इस थ्री को समझ लेते हैं इसमें क्या है।
अब आते हैं समाजीकरण प्रक्रिया। आपने लिंग पूर्वाग्रह समझ लिया, अब इसको देख लेते हैं सामाजिक प्रक्रिया, इसमें क्या चीज़ें, इसको अच्छे समझ लीजिए। यहाँ से भी एक नंबर का क्वेश्चन आ रहा है, यहाँ से भी क्या हुआ, एक नंबर क्वेश्चन यहाँ से भी आ रहा है, इसको एक तरफ समझते चलिए। चलिए, समाजीकरण की प्रक्रिया क्या कहलाती है? समाजीकरण का अर्थ है कि समाज के रीति रिवाज, समाज के रीति रिवाज, ठीक है ना, समाज के रीति रिवाज व यहाँ पे वो होना चाहिए, वह मान्यताओं एवं नियमों के अनुसार समायोजन करना ही क्या कहलाता है, समाजीकरण। तो मतलब जो समाज ने या समाज द्वारा जो भी मापदंड बनाए गए हैं या जो भी दायरे बनाए गए हैं, जो भी नियम कानून बनाए गए हैं, उसी को मानकर उसमें क्या करना, निर्वाह करना, मतलब उसी में रहना। समाज में रहने के लिए समाज के द्वारा बनाए गए नियम कानून, समाज के द्वारा बनाए गए दायरे, समाज के द्वारा बनाए गए सगे संबंधी प्रेम व्यवहार या सहयोग सहानुभूति, उसको मानते हुए भी क्या करेंगे, आपको समाज में रहेंगे तो ये क्या कहलाता है, समाजिकरण। बात समझ में आ गया। अब समाजीकरण के प्रकार कितने होते हैं? एक होता है प्राथमिक, एक होता है द्वितीयक, और एक क्या होता है लिंग समाजीकरण, एक होता है अग्रिम समाजीकरण, एक होता है पूर्व समाजीकरण। इन सबको याद करिए और आपका ज़्यादा क्वेश्चन आने वाला है प्राथमिक और द्वितीय से, ठीक है ना। तो प्राथमिक समाजीकरण किसे कहते हैं, द्वितीयक प्राथमिक द्वितीयक किसे कहते हैं, इसको हम आगे भी पढ़ेंगे। लिंग का समझ लिए, लिंग समाजीकरण का मतलब ये होता है कि लड़कियों का लड़कियों के साथ रहना और लड़कों का लड़कों के साथ रहना क्या कहलाएगा, लिंग समाजीकरण, ठीक है। अब पूर्व पूर्ण समाजीकरण मतलब दोबारा रिपीटेड, तो यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने के लिए नहीं मिलेगा, आपको एक क्वेश्चन यहाँ से मिलने वाला देखने के लिए अग्रिम, अग्रिम समाजीकरण से आपको एक क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। अगर यहाँ से क्वेश्चन नहीं आता है तो आपको 100% प्राथमिक और द्वितीयक से क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। समा, लिंग समाजीकरण यहाँ से नहीं पूछेगा, इसलिए नहीं पूछ रहा है क्योंकि लिंग पूर्वाग्रह से एक क्वेश्चन पूछ ले रहा है, इसलिए यहाँ से, यहाँ से क्वेश्चन बार बार यहाँ से क्वेश्चन अब नहीं उठा रहा है। लेकिन भैया यहाँ से क्वेश्चन बार बार उठेगा और कहीं ना कहीं आपको देखने के लिए इस यहाँ से एक क्वेश्चन मिल सकता है अग्रिम समाजीकरण। आगे बढ़ें, आइए प्रथम में देखिए क्या है। देखिए जो परिवार होता है, परिवार, परिवार क्या है, यह एक, यह समाजीकरण का सबसे पहला, सबसे सक्रिय और सबसे महत्वपूर्ण सामाजिक है, ठीक है, सबसे महत्वपूर्ण है, ये प्राथमिक है। पहला क्या होता है प्राथमिक, इसे अनौपचारिक कहते हैं। अनौपचारिक आपको हमने अच्छी तरह बताया कि अनौपचारिक को क्या कहते हैं, अर्जन। अनौपचारिक को क्या कहते हैं, अर्जन। जो कहीं भी कभी भी किसी से जो सीख लेते हैं वही क्या कहलाता है, अर्जन, ठीक है ना। और अब आते हैं यहाँ से एक बालक आदतें, संस्कार व बड़ों का सम्मान करना, मिलजुल के रहना जैसे सामाजिक गुण को सीखता है। यहाँ देखो परिवार आ गया, परिवार के साथ साथ आपको पता क्या क्या इसमें आ जाएगा, अभिभावक। कौन आ जाएगा, अभी परिवार में ही आएंगे अभिभावक, याद रखिएगा। और क्या आएंगे, परिवार में ही आपके क्या आ जाएंगे, आस पास पड़ोस के, ठीक है ना, पास पड़ोस चाहे आस पड़ोस, ठीक है, जो भी लिख सकते हैं। तो पास पड़ोस के रहने वाले लोग आएंगे आपके परिवार में और अभिभावक, ये दोनों आएंगे किसमें, प्राथमिक समाजीकरण के अंतर्गत आएंगे। इस चीज़ को आपको भूलना नहीं है भैया। इसके अलावा जो भी आएगा वो द्वितीयक में चला जाएगा, चाहे किसी में हो।
आइए तो अगले पे चलते हैं, अगला टॉपिक देखते हैं। यहाँ से आप अच्छे समझिएगा, ठीक है। आइए विद्यालय, दूसरा क्या होने वाला है, विद्यालय। यह समाजीकरण का पहला औपचारिक है। पहला औपचारिक मतलब ये लड़का पहुंच गया कहाँ पे, विद्यालय। और औपचारिक का मतलब होता है क्या, अधिगम। औपचारिक का मतलब क्या होता है, अधिगम। अधिगम का मतलब होता है आपको अधिगम और अर्जन शिक्षण में पढ़े होंगे, हिंदी शिक्षण में, तो अच्छी तरह से आपको समझ में आ गया होगा अधिगम और अर्जन क्या होता है। ये द्वितीयक तथा महत्वपूर्ण कारक है। ये द्वितीयक तथा महत्वपूर्ण कारक है। यहाँ सहकारिता, समूह भावना, आपसी लेन देन, निर्धारित समय में काम करना, तो निर्धारित समय में काम करना यही सेंस आपको दे रहा है क्या, औपचारिक का, जैसे महत्वपूर्ण गुण सीखता है। अब तीसरा हो जाएगा मीडिया, चौथा हो जाएगा हम उम्र बालक। इन सबको लेके आइएगा आप किसमें, द्वितीयक में लाके छोड़ दीजिएगा। पहले में बस किसको रखना है, परिवार को। पहले में किसको रखना है, परिवार को। परिवार के साथ साथ अभिभावक, अभिभावक के पास साथ साथ आपके आसपास पड़ोस के लोग, ठीक है, ये सब किसमें आ जाएंगे, प्राथमिक में। और द्वितीयक में कौन आ जाएगा, विद्यालय। विद्यालय के बाद इन सबको भी द्वितीयक में आप डाल सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये सामाजिक वाला हमारा क्या होता है, काम कंप्लीट होता है। थोड़ा सा और देखते हैं इसके आगे। हम उम्र बालक आप पढ़ लीजिएगा, मीडिया के द्वारा भी हम क्या वेशभूषा आदतें आदि सीखते हैं, हम उम्र बालक, ये सब द्वितीयक के अंतर्गत आएंगे। अब हमारा अगला टॉपिक होने वाला है बाल केंद्रित शिक्षा। क्या होने वाला है, बाल केंद्रित शिक्षा। यहाँ से भैया बाल केंद्रित शिक्षा से आपको तो साइकोलॉजी पूछेगा ही पूछेगा, साइकोलॉजी के साथ साथ अदर सब्जेक्ट में भी पूछ सकता है शिक्षण के माध्यम से, ठीक है। और इसमें कुछ है ही नहीं, पता नहीं क्यों सबका गलत होता है, इसमें कुछ भी नहीं है। बाल केंद्रित शिक्षा का मतलब होता है बालक को केंद्र में रख के जो चीज़ें की जाएंगी वही क्या कहलाएगी, बाल केंद्रित शिक्षा। बालक की रुचि के अनुसार पढ़ाना है, ठीक है ना, बालक की क्षमता के अनुसार पढ़ाना है, बालक के आय के अनुसार पढ़ाना है, ठीक है ना, बालक किस हिसाब से अधिगम कर रहा है उसके अनुसार पढ़ाना है। तो बालक के रिस्पेक्ट में, बालक को केंद्र में रख के बालक के अनुसार जो शिक्षा दी जाएगी वही क्या कहलाएगी, बाल केंद्रित शिक्षा। तो बताइए इसमें क्या है, कुछ भी तो नहीं है। एनसीएफ क्या कहता है भैया कि बाल केंद्रित शिक्षा का अर्थ है कि बालक के आवाज़ों, यहाँ से ये क्वेश्चन बच्चों की आवाज़ों और उनके अनुभवों को वरीयता देना, ये, ये पूरा ऑप्शन मिलेगा आपको यहाँ से। ये चीज़ें क्या है आपको ऑप्शन में कहीं ना कहीं देखने के लिए मिल जाएगी। अर्थात शिक्षण विषय वस्तु, ठीक है, अब शिक्षण सामग्री आदि का चयन करते समय बालक की रुचि, पूर्व ज्ञान, उम्र, शक्ति, ठीक है ना, ग्रहण शक्ति आदि को वरीयता देता ही क्या कहलाता है, बाल केंद्रित शिक्षा। हमने बताया ना कि बालक की सीखने की गति क्या है, बालक किस में इंटरेस्ट ले रहा है, ठीक है ना, बालक किस पृष्ठभूमि से आया है, इसके लिए क्या शिक्षण विधियां होनी चाहिए। तो सब बालक के रिस्पेक्ट में जो काम किया जाएगा वही क्या कहलाएगा, बाल केंद्रित शिक्षा। सीधा सीधा भैया मोटी मोटी बात समझ लीजिए कि बालक क्या है, आपका बाप बना बैठा है यहाँ पे, ठीक है ना, मतलब पापा। बालक क्या बैठा है यहाँ पे, बाप बना बैठा है, अर्थात तुम्हारा पिता बन के वहाँ बैठा है, तो इसी के अनुसार सब काम करना है, चाहे वो आपको लगे गलत है या सही, लेकिन इसी को रिस्पेक्ट में देके काम काम सभी काम करवाने। आइए इसका सिद्धांत क्या है, कैसे कैसे बालक को सिखाए जाएंगे।
व्यक्ति विभिन्नता के आधार पर सिखाए जाएंगे। व्यक्ति विभिन्नता हमने पीछे पढ़ा है बहुत अच्छे से, आप उसको देख लीजिएगा, ठीक है ना। पूर्व ज्ञान, ठीक है, करके सीखने, प्रेरणा का सिद्धांत। प्रेरणा मतलब समझ रहे हैं, एक होता है आंतरिक प्रेरणा और एक होता है बाह्य प्रेरणा। तो आंतरिक प्रेरणा जब बच्चे करने के लिए अंदर से तत्पर हो, और बाह्य प्रेरणा जब बाहर से प्रेरित किया जाए। बाह्य प्रेरणा का मतलब आप कह सकते हैं, बाह्य प्रेरणा मतलब दंड दे के या क्या पुरस्कार दे के बच्चे को सिखाएंगे, तो ये बाह्य प्रेरणा हो जाए। आंतरिक प्रेरणा मतलब वो होता है जब बच्चे खुद से करने के लिए तत्पर हो, अंदर से सीखने के लिए क्या हो, परेशान हो, तत्पर हो, उत्सुक हो, तो उसे क्या कहेंगे, आंतरिक प्रेरणा, ठीक है। अब करके सीखने पे क्या कहना, करके सीखने के साथ ये भी बात, तो ये एनसीएफ के अनुसार मिला है आपको, जीवन के साथ जोड़ के सिखाना है। कर के कर करके सीखने का सिद्धांत मतलब कह रहा है गतिविधि आधार, मतलब गतिविधियों से करके सिखाना उसे या गतिविधियों में शामिल करना। बात समझ में आई। और एक चीज़ और जानिए भैया, यहाँ पे हम आपको अगर आप एनईपी, अगर आप जो मैं एनईपी पढ़ाऊँ अगर उसको अच्छे से देखे होंगे तो वहाँ पे आप जब शुरू में जो था एनईपी में, तो शुरू में जो क्या होता है गतिविधि के आधारित सिखाना है, उसके बाद उसके पर्यावरण से जोड़ के सिखाना है। तो इन सारी चीज़ों को अगर अच्छे से ध्यान में रखेंगे तो बाल केंद्रित से कहीं भी क्वेश्चन आएगा आपको गलत होने वाला नहीं है, ठीक है। अब अगली टॉपिक हमारी होने वाली क्या, अगला टॉपिक हमारा होने वाला है प्रगतिशील शिक्षा। यहाँ से भी एक क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल रहा है, बार बार मिल रहा है, सारे क्वेश्चन मैं भी दिखाऊंगा सामने आपको। पहले से एक बार थ्री देख लीजिए थोड़ा सा। प्रगतिशील शिक्षा का सेंस क्या होता है भैया, पहले सुन लीजिए बात, पहले आप बातों को सुन लीजिए, इसके बाद थ्री हम पढ़ाते हैं आपको। प्रगतिशील शिक्षा मतलब ये होता है कि जब कोई बच्चा या कोई पर्सन ही ले लीजिए, जिस काम को कर रहा है उसी काम को करने के लिए उसे और प्रोत्साहित किया जाए या उसको बाहर से या अंदर से उसको एनर्जी प्रोवाइड किया जाए। जैसे मान लो कि पूर्व से हवा पश्चिम की तरफ चल रही है तो उसी दिशा में, मतलब ये कह सकते हैं कि पूर्व से पश्चिम की दिशा में हम साइकिल चला रहे हैं या रनिंग कर रहे हैं, तो उसी उसी दिशा में अगर हवा चलना स्टार्ट हो जाए तो हमारी गति क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो बालक को जिसमें इंटरेस्ट हो, जिसमें उसकी रुचि हो, उसी में उसका हेल्प करना क्या कहलाएगा, प्रगतिशील शिक्षा। आइए देखते हैं, जब बच्चे को हम उसकी अभिवृत्ति इच्छाओं, अभिवृत्ति इच्छाओं के अनुसार पढ़ाते हैं तो उसका स्तर बढ़ जाता है, उसे क्या कहते हैं, प्रगतिशील शिक्षा। बालक की जिसमें रुचि हो वही चीज़ पढ़ाने के लिए उसे क्या करें आप, प्रेरित करें, तो क्या कहलाएगा, प्रगतिशील शिक्षा। तो उसमें और बेहतर वो कर सकता है। और कैसे होना चाहिए, और जो भी प्रगतिशील शिक्षा उसे मानेंगे कि वास्तविक जीवन से जुड़ी होनी चाहिए, वास्तविक जीवन से जुड़ी हो और सामाजिक शिक्षा जो हो क्या हो, रोजगार परक हो। जो भी बच्चे को शिक्षा देंगे उसके सामाजिक पृष्ठभूमि से जुड़ी होनी चाहिए और समाज के बेहतर बनाने के लिए उसमें कुछ न कुछ कहा गया हो या उसके रोजगार परक हो। और भैया जो आप शिक्षा दे रहे हैं ना, वो डिग्री पर आधारित नहीं होना चाहिए। वो क्या है, डिग्री पे नहीं आधारित हो गया हमने बच्चे को पढ़ा दिया, बच्चा खूब ज़्यादा नंबर लाया, पास हो गया तो बहुत अच्छा है, ऐसा नहीं भैया। आपको फेल और पास डिग्री से मतलब नहीं है। आपने जो पढ़ाया बच्चे के दैनिक जीवन में या उसके डेली के लाइफ में कितना यूजफुल है, ये जानना जरूरी है।
बात समझ में आई? तो बच्चे को आप जो पढ़ा रहे हैं ना, उसके पास और फेल से मतलब नहीं है, आपने कितना पढ़ा दिया उससे मतलब नहीं है, उसके लाइफ में उसका कितना उपयोग हो रहा है इस पर डिपेंड होना चाहिए। तो आप जो भी शिक्षा दे रहे हैं उसके दैनिक जीवन से जोड़ के, उसके डेली की जो रोजमर्रा का जीवन है, जो उसे डेली चाहिए उससे जोड़ के होनी चाहिए, ताकि उसको आगे अपना जीवन व्यतीत करने के लिए क्या करे, हेल्प कर सकें। तो मतलब क्या, रोजगार परक होनी चाहिए शिक्षा। पहले का जो शिक्षा था बस हम पढ़ते थे, उसका पता ही नहीं चल पाता था हम क्यों पढ़ रहे हैं, किस लिए पढ़ रहे हैं, इसका यूज कहाँ करेंगे, ये नहीं पता था। लेकिन जब से ये नीति आ गया है, ये नीति में साफ साफ बताया गया है जो भी शिक्षा दी जाएगी बच्चे के रोजगार परक होनी चाहिए और उसके दैनिक जीवन से जोड़ के देना है। यहाँ तक बात समझ में आई। अगला, विद्यालय समाज की प्रयोगशाला है। विद्यालय भैया क्या है, समाज की प्रयोगशाला है। तो बच्चा का कह सकते हैं कि एक तरह से क्या है, ये लघु समाज है। विद्यालय क्या है, एक लघु समाज है। बच्चे इसी में, स्कूल में ही आके बोलना, ठीक ना, बोलना, उठना, बैठना, ठीक है, अपने संवेग पर नियंत्रण करना, गुस्सा पे काबू करना, सहयोग करना, सम्मान करना, प्रेम करना, ये सारी चीजें कहाँ पे समझ, सीखता है बच्चा, स्कूल में। कहाँ सीखता है, स्कूल में। तो स्कूल कह सकते हैं एक लघु समाज है, ठीक है ना। बात यहाँ से खत्म। अगला आते हैं कि ज्ञान प्राप्त नहीं होता है, ज्ञान की रचना करना पड़ती है, ठीक है ना। ज्ञान भैया प्राप्त कोई माल नहीं है कि कहीं से गए मार्केट से खरीद लिए तो हमको ज्ञान आ गया। ज्ञान को रचना, ज्ञान की रचना करनी पड़ती है। अब जितना पढ़ेंगे उतना ही क्या करेंगे, आपका विकास होगा, आपके अंदर उतनी ही क्षमता बढ़ेगी, आपके अंदर उतने ज्ञान क्या है, अधिक होंगे। कुछ भी हमेशा सत्य नहीं होता भैया, कुछ भी हमेशा सत्य नहीं होता है, और अलग-अलग लोगों का भी, अलग-अलग लोगों का भी सत्य अलग-अलग होता है। हम कह रहे भैया मान लो ये क्या है, रोटी है, ये क्या है, रोटी है, लेकिन किसी को रोटी नहीं पसंद है और किसी को क्या रोटी बहुत पसंद है। तो दोनों के अंदर उनके नजरिया पे डिपेंड करता है, उनके जो आदमी है, जो पर्सन है, उसके नजरिया पे डिपेंड करता है कि किसी चीज़ को कितना सही मान रहा है और किसी चीज़ को कितना गलत मान रहा है। तो कोई भी चीज़ दुनिया में हंड्रेड परसेंट सत्य नहीं है और कोई भी चीज़ दुनिया में हंड्रेड परसेंट गलत नहीं है। सबका मानना अलग-अलग है, सबके देखने का नजरिया, सबके सोचने समझने की क्या है क्षमता अलग-अलग होती है। इसलिए किसी ऑब्जेक्ट को कोई सही कहता है तो कोई उसको गलत कहता है, क्योंकि उसके पीछे उसके विचार होते हैं और उसकी तर्क शक्ति होती है, मतलब तर्क क्षमता होती है। बात समझ में आ गई? तो प्रगतिशील शिक्षा भी आशा करते हैं दोस्त आप लोग को अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। चलिए थोड़ा सा और देख लेते हैं प्रगतिशील शिक्षा में। यहाँ से भी आपका एक क्वेश्चन, चार, चार पांच क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलने लगा देखने के लिए हर टॉपिक से।
प्रगतिशील शिक्षा जीवन को ही शिक्षा मानती है, ठीक है। प्रगतिशील शिक्षा करके सीखने पे, आप प्रयोग द्वारा सीखने पे क्या करती है, जोर देती है, प्रोजेक्टर द्वारा सीखने पे जोर देती है ना। और इसको क्या है, जॉन डीवी इसके समर्थक हैं, ठीक है। जॉन डीवी ने क्या है, त्रिप्रणाली दिया है, जिसमें क्या है, टीचर स्वतंत्र चर है और आश्रित कौन है, बालक, और मध्यस्थ कौन है, पाठ्यक्रम। पाठ्यक्रम के माध्यम से ही क्या है, अध्यापक और स्टूडेंट क्या होते हैं, एक दूसरे से जुड़े होते हैं, ठीक है ना। अब भारत के प्रत्येक कक्षा क्या है, भारत में बाल केंद्रित शिक्षा का श्रेय किसको जाता है, गीजू भाई बधेका को। आप अगर ईवीएस पढ़े होंगे अच्छे से तो ईवीएस में आपको देखने के लिए मिले होंगे गीजू भाई बधेका। तो यहाँ पे हमारी थ्री होती है कंप्लीट। क्वेश्चन आपके सामने आ गया सर, आप यहाँ से स्टार्ट करिए अपना। और आप लोग पहले अपने कॉपी में लगभग देखिए यहाँ से 50 क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे और 50 क्वेश्चन के लिए आप तैयार हो जाइए और अपने कॉपी में वन टू थ्री करके पूरा 50 तक लिख लीजिए और लास्ट में आप आकलन करके देखिए कितना नंबर आपका सही हुआ है। चलिए तो बताइए क्या सही होगा। यहाँ से आपके सामने क्वेश्चन आ गया, कह रहा है कि समाजिकरण का प्राथमिक और समाजीकरण का द्वितीय कारक कौन है, बताइए प्राथमिक कौन सा है, द्वितीय कौन सा है, क्या सही होना चाहिए भैया यहाँ पे। चलिए प्राथमिक हमने बताया था क्या होता है, परिवार। प्राथमिक क्या होता है, परिवार या पास पड़ोस ना, परिवार या पास पड़ोस के लोग होते हैं या अभिभावक। अच्छा द्वितीय कौन होता है भैया, द्वितीय हमने बताया विद्यालय होता है, ठीक है ना। देखिए ये क्या है, प्राथमिक है, और ये क्या है, द्वितीय है, तो ये हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा, सबको पता है। और देखिए ये परिवार क्या है, फर्स्ट आप जान चुके हैं, मीडिया क्या है यहाँ पे, सेकंड, ठीक है ना। विद्यालय भी क्या है, सेकेंड। वैसे हमने आपको जब थ्योरी में पढ़ाया तो मीडिया को थर्ड में रखा, लेकिन हमने बताया कि सबको सेकेंड में ही रख सकते हैं आप। और ये भी क्या है, सेकेंड, ठीक है ना। और ये क्या है, ये तो फर्स्ट है, लेकिन ये क्या है, सेकेंड। यहाँ पे पहले फर्स्ट भरना है, फिर क्या भरना है, सेकेंड। तो यहाँ पे पहला आंसर हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलिए इसको बताइए क्या सही होना चाहिए यहाँ पे। जेंडर भूमिका है, बताइए जेंडर भूमिका क्या है भैया। हमने आपको बताया था कि ये अग्रिम अधिग्रहित व्यवहार, ठीक है ना। अधिग्रहित मतलब पता क्या होता है, जो समाज द्वारा निर्मित हो, जो समाज द्वारा निर्मित हो उसे अधिग्रहित कहते हैं, या उसे क्या कहते हैं, जेंडर भूमिका या जेंडर पक्षपात। और इसके बाद हमने क्या बताया, आएगा एक जेंडर पक्षपात और एक आएगा जेंडर रूढ़िवादिता, ठीक है। सबसे सही रूढ़िवादिता होगा, इसके बाद जेंडर पक्षपात होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे, तो यहाँ क्या सही होने वाला है, यहाँ भैया हमारा फर्स्ट यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन बताइए, बताइए, यहाँ थोड़ा दिमाग लगाइए, देखिए कौन पहुँच पाता है आंसर पे। ये क्वेश्चन भैया कोर्ट में गया था, ठीक है ना। इस क्वेश्चन पे बोनस नंबर मिला है सबको, बताइए क्या सही होगा। कह रहे समाजीकरण के द्वितीय संस्थाएँ, द्वितीय संस्थाएँ आपसे पूछ रहे हैं। ये तो क्या है पहला, ये क्या है दूसरा, ठीक है ना, ये भी क्या है दूसरा, धार्मिक संस्थाएँ भी दूसरे में आएँगी, ठीक है ना, और ये भी क्या है दूसरा। तो आपको देखिए second third fourth, second third fourth किसी ऑप्शन में नहीं है, इसलिए इसी पे क्या मिला था, बोनस नंबर मिला था, समझ गए। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। अब बताइए यहाँ पे क्या सही होना चाहिए। किसी प्रगतिशील कक्षा के बारे में एक अध्यापिका का क्या विश्वास होना चाहिए? प्रगतिशील शिक्षा को हमने अच्छे से पढ़ाया है अभी पीछे। और वीडियो पसंद आता है भैया थोड़ा लाइक वाइक कर दिया करिए और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करिए, ठीक है। अपने दोस्तों तक पहुंचाइए ताकि उन्हें भी ये लाभ मिले। चलिए, ये कह रहा है कठोर कक्षा में हमेशा कठोर नियंत्रण, कठोर नियंत्रण नहीं है। हमने आपको बताया था प्रगतिशील कक्षा वो होती है, कोई आदमी इस दिशा में जा रहा है तो उसी दिशा में क्या करना है, आपको फोर्स करना है ताकि और आगे हो और उसकी स्पीड बढ़ जाए ना। तो अधिगम केवल कक्षा में ही होता है, ये तो जरूरत नहीं है। अच्छा, अधिगम केवल कक्षा में होता है। अच्छा, कक्षा में विद्यार्थी अपने साथ विविध प्रकार के समृद्ध अनुभव लाते हैं, ये बात तो सही है। विद्यार्थी केवल ड्रिल और अभ्यास के माध्यम से ही सबसे अधिक स-, तो ये भी क्या है, ड्रिल होता है और ये अभ्यास नेगेटिव सेंटेंस है, तो ये तो होने से है नहीं और ये भी होने से है नहीं। आप बात फंसी अधिगम केवल कक्षा में होता है तो कहीं ना कहीं केवल सेंस हमारा क्या होता है गलत, तो यहाँ क्या से हो जाएगा हमारा सी यहाँ पे सही हो जाएगा। अब बताइए यहाँ पे क्या सही होना चाहिए। एक बाल केंद्रित कक्षा में बच्चे, बहुत अच्छे से बताएँ भैया इसको, एक बाल केंद्रित कक्षा में बच्चे निष्क्रिय ज्ञान के निर्माण में सक्रिय रूप से लगे होते हैं, अच्छी बात है। ब्लैक बोर्ड के उत्तर की लिपि बनाने के अग्रसर केवल निष्क्रिय, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है। बात आई इसमें से, इसमें से। बाल केंद्रित शिक्षा में क्या होता है, ज्ञान के निर्माण में सक्रिय रूप से लगे होते हैं, ठीक है ना, सक्रिय रूप से लगे होते हैं बालक के रिस्पेक्ट में, ठीक है। चलिए अब इसमें बताइए क्या सही होना चाहिए।
ये तो तुरंत आप सही कर देंगे। आपको हमने बताया कि आपको दो ही ऑप्शन पकड़ के चलना है लगातार, और किसी पे ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। जो दो ऑप्शन बताया था, एक जेंडर पक्षपात बताया था हमने, एक क्या बताया था, रूढ़िवादिता, रूढ़िवादिता, ठीक है ना। तो ये नहीं है, ये मिला तो ये हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्या कह रहा है, एक शिक्षिका यह धारणा रखती है कि लड़के अधिक बुद्धिमान और जोखिम लेते हैं और लड़कियां आज्ञाकारी और ईमानदारी हो, ईमानदार होती हैं और उनके अनुसार व्यवहार करती हैं, ठीक है ना। ये बस सोच है हमारी, पक्षपात वाली भूमिका आ रही है यहाँ पे। ऑप्शन ही पढ़ने की जरूरत नहीं है पक्षपात वाले में, तो आपको उन्हें बता दिया तीन ही ऑप्शन सही होगा, आप उसको पकड़ के रखिए। आगे भाई बाल केंद्रित शिक्षा, बालक के रिस्पेक्ट में किया गया कार्य, बालक के रुचि के अनुसार, बालक की क्षमता के अनुसार, ठीक है ना। तो उद्दीपक अनुक्रिया संघों के युग में होता है, पुरस्कार और दंड पर निर्भर करता है। पुरस्कार और दंड तो पहले ही नहीं होगा, आपको अच्छी तरह पता है। बाल केंद्रित शिक्षा बालक के रिस्पेक्ट में, तो रिस्पेक्ट में पुरस्कार और दंड नहीं होना चाहिए। शिक्षक और छात्र दोनों स्वनिर्मित, अच्छा, पूरी तरह शिक्षक पर निर्भर और छात्र की भूमिका निष्क्रिय, छात्र की भूमिका निष्क्रिय से यह भी गलत हो गया। अब बात आई भैया पहले में और सी में, इन दोनों में सबसे बेटर क्या है अब बताइए। उद्दीपन प्रक्रिया संघों के युग्म द्वारा होता है, तो यहाँ पे साफ साफ आपको दिख रहा है कि क्या होता है, दोनों के द्वारा निर्मित किया जाता है। बाल केंद्रित शिक्षा में दोनों क्या होते हैं, सक्रिय होते हैं। अब बताइए, यहाँ पे देखिए आ गया, यहाँ पे जेंडर पक्षपात आ गया और यहाँ पे जेंडर रूढ़िवादिता। हमने बताया जब दोनों एक साथ आ गया तो आपको क्या करना पड़ेगा, हमने आपको अच्छी तरह बताया दोनों एक साथ आ गया तो क्या करेंगे। चार साल के राहुल को एक गुड़िया उपहार में मिलने पर बोला, वह बोला मैं इसका क्या करूंगी, लड़के गुड़िया से नहीं खेलते हैं। ठीक है, तो बताइए जेंडर पक्षपात या जेंडर रूढ़िवादिता। तो हमने बताया था जब दोनों ऑप्शन आपको एक साथ मिले तो आप किस पे जाएंगे, जेंडर रूढ़िवादिता पे जाएंगे। आइए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अब बताइए प्रगतिशील कक्षा में अधिगम, एक सरल, देखो परीक्षा गलत, केवल गलत। अब बात यह एक सामाजिक प्रक्रिया और एक सरल प्रक्रिया, दोनों बताइए। प्रगतिशील कक्षा या शिक्षा में हमने बताया था कि जब आप किसी कार्य को कर रहे हैं तो क्या कोई उसी दिशा में हेल्प करेगा और आप उससे क्या होगी, आपकी गति बढ़ जाएगी, तो क्या कहलाएगी, प्रगतिशील शिक्षा या ना। तो प्रगतिशील शिक्षा और प्रगतिशील कक्षा कह रहा है तो कोई भी प्रगतिशील कक्षा होगा तो कक्षा में तो एक ही आदमी तो रहेगा नहीं, ठीक है ना, वहाँ पे बहुत लोग रहेंगे, रहेंगे ना, और यहाँ पे कोई हेल्प करेगा आपको तो कहीं ना कहीं कोई हेल्प आपको करेगा ना। तो एक सरल प्रक्रिया ना होगी क्या, एक ये सामाजिक प्रक्रिया है।
बातें समझ में आ रही है भैया? चलिए लगे रहिए आप बस। आज के बाद आपका साइकोलॉजी में बीस पच्चीस नंबर कहीं नहीं गया है, ठीक है ना। पैडागोजी बस बचा हुआ है, जो थ्योरी पंद्रह नंबर है, पंद्रह नंबर में आपका तेरह नंबर तो कहीं नहीं जाने देंगे हम, तेरह से चौदह नंबर आपका हंड्रेड परसेंट आएगा, तेरह नंबर, ठीक है ना। बस इतना ही क्लास आप देख लेंगे तो आपका तेरह नंबर तो कहीं नहीं जाएगा, इस बात को याद रखिए। जो हम पांच वीडियो बनाए ना इधर, बस पांच वीडियो आप देख लीजिए, वहाँ से तेरह नंबर आपका आना ही आना है। बैठने की व्यवस्था में लचीलापन, अधिगमकर्ता का समूह में कार्य करना किस कक्षा कक्ष की विशेषता है। अब देखो यहाँ पे अधिगम में लचीलापन, ठीक है, अधिगमकर्ताओं का समूह, जब समूह की बात आई तो सामाजिक की बात आई, तो देखो यहाँ पे ना सामाजिक दिख रहा है, ना यहाँ पे सामाजिक दिख रहा है, ना यहाँ पे सामाजिक दिख रहा है, एक ही जगह दिख रहा है, वह है सामाजिक संरचनावादी कक्षा, ठीक है ना। लचीलापन होगा तभी बच्चे के अंदर क्या आएगी, संरचनावादी सोच आएगी, वो नई नई चीज़ों क्या है निर्माण कर सकेगा। अब बताइए यहाँ क्या सही होना चाहिए, बोलिए सर। प्राथमिक समाजीकरण पूछ रहा है, सबको पता है, ये स्कूल में पाई जाती है, तो क्या होगी, द्वितीयक। ये भी क्या है, इसको हमने तीसरा नाम दिया, लेकिन फिर भी किसमें रखने के लिए बोले हैं, द्वितीयक में। इसको भी किसमें रखने के लिए बोले हैं, द्वितीयक में। तो प्राथमिक क्या हो गया, फैमिली। अब बताइए इसमें क्या सही होगा। बाल केंद्रित कक्षा, कक्ष में विद्यार्थी बालक के रिस्पेक्ट की बात करेगा, अपने स्वयं के सीखने में ज़्यादा भूमिका नहीं रखते हैं, ये तो भैया गलत है, आपको साफ साफ दिख रहा है। अपने स्वयं के सीखने में ज़्यादा भूमिका रखते हैं तभी ना बालक के रिस्पेक्ट में की जाती है काम। ज्ञान के सक्रिय निर्माण करता, अच्छा, कोरी पट्टी के रूप में देखा गया है, कोरी पट्टी के रूप में नहीं देखा है। बालक जब भी अपने घर परिवार से आता है तो कुछ न कुछ उसके पास पूर्व ज्ञान होता है। निष्क्रिय रूप से शिक्षकों का अनुकरण और अनुसरण करते हैं, ये जो पता किस में आ जाएगा भैया, ये शिक्षक केंद्रित में आएगा। किसमें आएगा, शिक्षक केंद्रित, ठीक है ना, ये आएगा शिक्षक केंद्रित। और हम क्या पढ़ रहे हैं, बाल केंद्रित, तो तीनों गलत हो गया, एक ही हमारा मिल रहा है, वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। देख रहे हैं कि इतना आसान लग रहा है क्वेश्चन, कुछ नहीं है, पता नहीं क्यों अब इतना बड़ा भूकाल बना के रखें कि सर आंसर ही नहीं मिल पाता है सही से। समूह में चर्चा करना और सकारात्मक, सकारात्मक कहीं ना कहीं किसका सेंस दे रहा है, सकारात्मक का मतलब कहीं ना कहीं क्या मिल के आ रहा है भैया, प्रगतिशील आ रहा है। सकारात्मक मतलब प्रगतिशील, चाहे सकारात्मक दे चाहे रचनात्मक दे, ठीक है ना, चाहे सकारात्मक दे चाहे रचनात्मक दे चाहे प्रगतिशील दे चाहे सृजनात्मक दे, इन सबका सेंस क्या होता है भैया, एक ही होता है, दिमाग में एकदम अच्छी तरह बैठा लीजिए। तो यहाँ पे क्या सही होने वाला है हमारा, प्रगतिशील कक्षा।
अब बताइए यहाँ क्या सही होगा। प्रगतिशील कक्षा, अभी इसके बारे में बात की हमने। शिक्षक पूरी तरह से कक्षा को नियंत्रण करता है? नहीं। बच्चों की भागीदारी न्यूनतम। अच्छा। गतिविधियाँ कार्य करते समय बच्चों का मूल्यांकन किया जाता है। अच्छा। समय सारणी और बैठने की व्यवस्था तय। बात आई अब इसमें बच्चों की भागीदारी न्यूनतम और गतिविधियाँ कार्य करते समय बच्चों का मूल्यांकन किया जाता है। ठीक है ना? तो यहाँ पे क्या हमारा सही हो जाएगा भैया बताइए, बी होगा कि सी? बी या सी? तो क्या सही होगा यहाँ पे? सी। ठीक है, आगे चलते हैं। लो भैया फिर आ गया। क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत ही नहीं है हमको लगता है इसमें। गिफ्ट के तौर पे कार मिलने पर एक पाँच साल की बच्ची बोली, यह मेरे लिए नहीं है, लड़कियाँ कार से नहीं खेलती। यह क्या दर्शाता है? देखो साफ साफ दिख रहा है, या तो ये मिले या तो क्या मिले, पक्षपात ना, या तो ये मिले या तो पक्षपात या तो क्या मिले, अग्रिम। क्या मिले? अग्रिम। और सबसे बेस्ट कौन सा होता है? रूढ़िवादिता। ठीक है ना, सबसे बेस्ट यही होता है रूढ़िवादिता। इस बात को आप लोग याद रखिए। क्वेश्चन में बिल्कुल दम नहीं है। पता नहीं पिछले साल कैसे लोग कह रहे थे, कहाँ से क्वेश्चन आ रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है भैया। वहीं से तो सारा क्वेश्चन लिया गया है। आप 2000 जो हुआ है ऑनलाइन पेपर, उस ऑनलाइन पेपर के दिसंबर और जनवरी को एक तरफ से उठा के देखिएगा, एक तरफ से हमने सारे क्वेश्चन को लिया है। पहले एक तारीख को हमने लिया, फिर इसके बाद तीन तारीख का, फिर चार तारीख का, फिर छः तारीख का, एक तरफ से जितने ऑनलाइन पेपर में सबका लिया गया। और बच्चों के सामाजिक द्वितीय कारक पूछ रहा है। परिवार तो पहला है, परिवार तो पहला है। आप बात आई और देखो अभिभावक, अभिभावक भी क्या है, पहला है। हम बार बार बताएं तो एक ही बचा है क्या, स्कूल और धर्म। ठीक है, यहाँ परिवार पास पड़ोस है तो दोनों पहला कारक आ जा रहा है, दोनों पहला आ गया था वहाँ पे। एक प्रगतिशील कक्षा में अधिगम अंतःक्रिया एवं संवाद द्वारा होता है, बहुत अच्छा। शिक्षकों से अधिगमकर्ताओं द्वारा एक तरफा, एक तरफा नहीं होता भैया। निष्क्रिय अधिग्रहण निष्क्रिय नहीं होता है, केवल अधिगमकर्ता की जिम्मेदारी है वह शिक्षकों को, तो यहाँ पे सब गलत है, एक ही ऑप्शन हमारा मिल रहा है, अंतःक्रिया व संवाद। ठीक है ना। और आइए आगे देखते हैं।
प्रगतिशील शिक्षा में, प्रगतिशील शिक्षा में सीखने का स्वरूप सामाजिक, अभी हमने पीछे पढ़ा था सामाजिक, एकमात्र से ये गलत हो गया। बैठने की व्यवस्था पूरी तरह तय, अभी पीछे गलत किए थे हम। मानकृत हमने बताया, मानकृत दे या क्या दे, मानक दे, ठीक है ना, मानकृत दे या मानक दे या एकीकृत दे, ठीक है, ये सारे क्या होते हैं, गलत होते हैं, इस बात को याद रखिए। मानक मतलब होता है कोई स्टैंडर्ड, कोई स्टैंडर्ड बना दिया गया कि इस स्टैंडर्ड को आप पार करेंगे तभी आप यहाँ तक आ सकते हैं, ठीक है। अब बताइए इसमें क्या सही होगा। ऐसा ऐसा क्वेश्चन है कि व्याख्या करने की इच्छा नहीं हो रही है। प्राथमिक परिवार की दर ढूंढिए, देखिए परिवार यहाँ ये क्या है, द्वितीयक में, द्वितीयक में, द्वितीयक में। अब एक नया चीज़ मिल गया कि ये भी क्या होता है, द्वितीयक में होता है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है ना। दो ही जगह पूछ रहे हैं, प्राथमिक और द्वितीयक।
जब वो आ जाएगा फिर भी आ जाऊँगा फिर उसको एक लॉलीपॉप दे दूँगा।
अब बताइए, एक बाल केंद्रित कक्षा कक्ष में शिक्षक, बाल केंद्रित बालक के रिस्पेक्ट में कि कोई भूमिका नहीं होती है, निष्क्रिय भूमिका निभाते हैं, अधिगम को बढ़ावा देने के लिए एक सहयोगात्मक कक्षा संस्कृति का निर्माण करते हैं। अच्छा, ये कह रहा है बाल केंद्रित कक्षा कक्ष में शिक्षक को बच्चों को निर्देश देने के लिए एक तानाशाही, तानाशाही से ये गलत हो गया, तो ये एक ही ऑप्शन बच रहा है भैया, वही हमारा क्या है, आपको पता है क्या देना, बढ़ावा देना, वो भी सहयोग करना, संस्कृति का निर्माण करना, अच्छी बात है।
आ, तुम तुम तुम्हें घर आओगे क्या?
देखो एकदम अच्छा वाला क्वेश्चन, एक शिक्षक हमेशा लड़कों को फर्नीचर को हिलाने जैसे कार्य करता, कार्य करने के लिए कहता है और लड़कियों को कक्षा में साफ सुथरा रखने के लिए कहता है, यह धारणा क्या है? देख लो भैया, एक बार में काट भैया, तनको सोचने की जरूरत ना है, एक बार में बार बार रूढ़िवादिता चाहे पक्षपात और चाहे अग्रिम, सबसे बेस्ट रूढ़िवादिता। अब किसी का गलत हुआ तब हम बताते हैं सर, गलत नहीं होना चाहिए। अब किसी का क्वेश्चन एग्जाम दे के आइए फिर बताइए क्वेश्चन कैसा आया था। अभिवृत्ति और एक प्रगतिशील, प्रगतिशील कक्षा, निर्णय निर्धारण में बच्चों की सहभागिता, अच्छा, भयमुक्त अधिगम वातावरण की संरचना, हम्म, विद्यार्थियों की व्यक्तिगत भिन्नताओं को ध्यान रखना, अच्छा ये भी सही है। अध्यापक द्वारा बाह्य अनुशासन कायम रखना, ये तो गलत है। अब कह रहे हैं यहाँ पे एक प्रगतिशील कक्षा अभिवृत्ति, अभिवृत्ति के साथ साथ लेना है प्रगतिशील कक्षाई माहौल के अनुसार। आप देखो बच्चों की सहभागिता भी सही है और ये क्या है, विद्यार्थियों के व्यक्तिगत भिन्नताओं को ध्यान में रखना भी सही है। लेकिन जब एक प्रगतिशील कक्षा है तो बालक पहले से क्या है, आगे बढ़ रहा है, आप उसको उसमें सपोर्ट करना है, तो उसमें सपोर्ट करने के लिए क्या करेंगे, निर्णय निर्धारण में बच्चों की सहभागिता, अब निर्णय से थोड़ा सा ये गलत हो जा रहा है। और भयमुक्त अधिगम वातावरण की संरचना, मतलब उसे रास्ता दिखाना, भयमुक्त आप आगे तक जा सकते हैं, यहाँ पे कोई तकलीफ नहीं है आपको, ठीक है ना। और यहाँ निर्णय निर्धारण में बच्चों की सहभागिता, निर्णय लेने की बात कर रहे हैं, गड़बड़ाना नहीं भैया आपको, क्वेश्चन देके घबराना नहीं है, मैं यहीं पे हूँ, ठीक है। अब इसमें बताइए क्या सही होना चाहिए। विद्यालय में अधिगम से जुड़ाव प्रभावित होता है, कारकों द्वारा विद्यालय में बच्चों के अधिगम से जुड़ाव प्रभावित होता है। समाजीकरण, समकक्षी संबंधों, सांस्कृतिक मूल्यों, बच्चों का आत्मसम्मान। तो यहाँ पे सभी तो सही लग रहा है, ठीक है ना। तो क्या सही हो जाएगा यहाँ पे हमारा? सी सही हो जाएगा। पारिवारिक समाजीकरण, समकक्षी संबंधों, सांस्कृतिक मूल्यों, बच्चों का आत्म, सब विद्यालय से कारकों द्वारा विद्यालय में बच्चों का अधिगम से जुड़ाव। यहाँ भी बच्चे सीखते हैं, यहाँ पे भी बच्चे सीखते हैं, यहाँ पे भी बच्चे सीखते हैं, और बच्चों का आत्मसम्मान यहाँ से भी बच्चे होना चाहिए, ठीक है, सही है। बच्चे अपने समाज के बारे में ज्ञान और रहने के कौशल और मूल रीति रिवाजों को सीखते हैं। कहाँ सीखते हैं भैया ये सब कुछ? सब कुछ कहाँ सीखते हैं बच्चे? आस पास पड़ोस से सीखते हैं, धर्म से सीखते हैं, स्कूल से सीखते हैं, समकक्षी समूह। अब बताइए कहाँ सीखते हैं? तो यहाँ पे भी क्या सही हो जाएगा हमारा? फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ, क्योंकि चारों है। यह कौशल का मतलब होता है सब कुछ सीखना, ठीक है ना। आज आपको मज़ा आ रहा होगा क्वेश्चन करके, क्वेश्चन में बिल्कुल दम नहीं है। थ्री पढ़ने के बाद भैया देखिए, यही थ्री पढ़ने के बाद यही मज़ा आता है कि सारे क्वेश्चन समझ में आते हैं। परिवार में आरंभ होने वाली वह प्रक्रिया जिसमें बच्चे अपनी व्यक्तिगत पहचान जानना शुरू करते हैं, भाषा सीखना और आरंभिक संज्ञान कौशल विकसित करते हैं, क्या कहलाती है? सब आरंभ की बात कर रहा है, सब आरंभिक बात कर रहा है, तो कहीं ना कहीं किसका सेंस दे रहा है ये? प्रारंभ की बात कर रहा है। तो प्रारंभ मतलब क्या हो जाएगा? प्राथमिक, प्राइमरी। प्रारंभ मतलब प्राइमरी, ठीक है। ये द्वितीयक हो गया सक्रिय समाजीकरण, तो यहाँ पे क्या सही हो जाएगा? तीस में हमारा पहला सही हो जाएगा। बताइए यहाँ क्या सही होना चाहिए। एक प्रगतिशील कक्षा में कौन सा विकल्प सार्थक शिक्षण को बढ़ावा देने के लिए व्यक्तिगत अधिगम विधि का उदाहरण है? व्यक्तिगत अधिगम, निरंतर व्यक्तिगत प्रतियोगिताओं का, अच्छा, मौखिक दंड, एक रूपी मानकीकृत, केवल अधिगम का मूल्यांकन के स्थान पर अधिगम के लिए मूल्यांकन पर बल देना। देखिए बताइए इसमें से क्या सही होगा। आपको मैं अंडरलाइन इसलिए करता हूँ, आपको उन चीज़ों को फोकस करना है जहाँ मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ, वहीं से आपका सेंस निकल पाएगा। तो क्या ऑप्शन सही होना चाहिए, क्या गलत होना चाहिए। तो ये एनसीएफ काटता है, ये भी एनसीएफ काटता है, ये भी एनसीएफ काटता है, तो एक ही बच रहा है ये डी। दोनों तरीके से सोच के चलना भी आपको।
अब बताइए इसमें क्या सही होगा। बाल केंद्रित कक्षा में बात कर रहा है, एक अध्यापक किसको महत्व देती है। बाल केंद्रित कक्षा में परीक्षा देखो यहाँ पे आ रहा है, निरंतर वस्तुनिष्ठ परीक्षा, ज्ञान की सक्रिय संरचना, ठीक है, किसी भी तरह से पाठ्यक्रम के समापन, किसी तरह से पाठ्यक्रम को समापन, अच्छा दंड देखो और कठोर, ये तो यहीं से गलत है, ये तो यहीं से गलत है। बात किसी भी तरीके से पाठ को पूरा करना है, चाहे आधा अधूरा पढ़ाएं चाहे आप पूरा पढ़ाएं। तो बाल केंद्रित में क्या होता है, ज्ञान की सक्रिय संरचना प्रक्रिया को कहते हैं, ठीक है ना। ये तो आप तुरंत सही कर सकते हैं। दो ही ऑप्शन है, एक जेंडर सशक्तता, एक जेंडर पक्षपात, ठीक है। क्रिकेट पर वार्तालाप के दौरान एक अध्यापक अधिकांशतः लड़कों से सवाल पूछ रही है और लड़कियों से नहीं, क्योंकि वो सोचती है कि लड़के ही बस क्रिकेट खेलते हैं। तो कहीं ना कहीं क्या मिल रहा है, पक्षपात, जेंडर पक्षपात। आइए, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों के समाजीकरण का प्राथमिक है? प्राथमिक पुस्तक और किताब कहाँ मिलेगी? विद्यालय में। निकट निकटस्थ परिवार, अच्छा इमीडिएटली फैमिली। करें कौन सा समाजीकरण का प्राथमिक कारक है? ठीक है, माता पिता का कार्यस्थल, अच्छा अस्पताल के कर्मचारी, ये तो दूसरे में आ जाएगा। बताइए भैया, ये क्वेश्चन अच्छा वाला है। यहाँ पे माता पिता का कार्यस्थल या निकटस्थ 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 परिवार, तो क्या समझ में आएगा यहाँ पे भैया? परिवार, जहाँ पे परिवार होगा वहीं पे होना चाहिए। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, आप बताइए इसमें क्या सही होगा। दोनों में से कुछ भी हो सकता है, आप बताइए क्या होगा। तो बताइए भैया यहाँ पे क्या सही होगा। देखो ये कह रहा है परिवार, तो परिवार ही हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यहाँ माता पिता तो होते हैं परिवार में, लेकिन का कार्यस्थल, कार्यस्थल तो कहीं भी हो सकता है, इसलिए क्या है निकटस्थ मतलब आस पास पड़ोस पड़ोस की क्या होंगे, ये हमारा प्राथमिक समाजीकरण होगा। चलिए अगले में बताइए यहाँ क्या सही होगा। सीखने की वह प्रक्रिया क्या कहलाएगी जिसमें बच्चे स्कूल जैसी सामाजिक संस्थाओं में प्रवेश करके सीखते हैं। अच्छा, स्कूल जैसे सामाजिक प्रयोग करके सीखते हैं, तो जब यही स्कूल में बच्चा जाएगा तो आपको अच्छी तरह पता है कौन सा होगा, बता दीजिए। एक है निष्क्रिय समाजीकरण, एक है प्राथमिक समाजीकरण, एक है द्वितीयक समाजीकरण। तो द्वितीयक वाला में क्या आता है, स्कूल आता है, तो यहीं पे हमारा क्या हो जाएगा, ये सही हो जाएगा।
बताइए, एक संरचनावादी कक्षा में निम्न में से किस पर महत्व दिया जाना चाहिए? संकल्पनात्मक मूल्यांकन, संरचनात्मक, एक आयामी। देखो एक आयामी मतलब कहीं केवल का सेंस दे रहा है, मानकृत ये भी तो होना ही नहीं चाहिए। अब संकल्पना, संकलनात्मक मूल्यांकन और संरचनात्मक, संरचनावादी से आपको क्या समझ में आ रहा है भैया? रचनात्मक। क्या समझ में आ रहा है? रचनात्मक। या क्या समझ में आ रहा है? सृजनात्मक। या क्या समझ में आ रहा है? वैज्ञानिक दृष्टिकोण। या क्या समझ में आ रहा है? करके सीखना। या तो आपके विचारों को जहाँ अनुमति दी जाए, जैसे अपसारी चिंतन। यहाँ क्या सही हो जाएगा हमारा भैया? बी सही हो जाएगा। अब बताइए यहाँ क्या सही होना चाहिए। एक संरचनावादी कक्षा में अध्यापक और छात्र की क्या भूमिका होनी चाहिए? दोनों भैया सक्रिय होने चाहिए। अब देखो किसमें सक्रिय है। कक्षा में शिक्षक और विद्यार्थी दोनों निष्क्रिय, छात्र क्रियाशील परंतु अध्यापक निष्क्रिय, अध्यापक क्रियाशील परंतु छात्र निष्क्रिय, तो दोनों क्या होने चाहिए? सक्रिय होने चाहिए। ये सबको पता है। बताइए, एक प्रगतिशील कक्षा शिक्षण पाठ्य पुस्तक केंद्रित नहीं भैया, केंद्रित तो ये नहीं, पाठ्य पुस्तक पर केंद्रित होना चाहिए ठीक है, लेकिन प्रगतिशील मतलब होता है जिस दिशा में जा रहे हो उसी दिशा में उसको बढ़ावा देना। योगात्मक परीक्षा पर बल देना, बल देना हमेशा गलत होता है। विद्यार्थी अध्ययन में सक्रिय भूमिका निभाते हैं। अच्छा, अध्यापक दंड और पुरस्कार छात्रों, जब ये जो चीज़ें होंगी ये क्या होती हैं? बाह्य प्रेरणा। ये क्या होती हैं? बाह्य प्रेरणा होती है ये, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक ही ऑप्शन हमारा मिल रहा है सी है, क्या हो जाएगा? सही। विद्यार्थी अध्ययन में सक्रिय भूमिका निभाते हैं, विद्यार्थी अधिगम में सक्रिय भूमिका निभाते हैं। अब बताइए, बार बार वही क्वेश्चन, यहाँ पे वही चीज़ मिल रहा है। एक विद्यालय बैडमिंटन प्रतियोगिता के लिए विद्यार्थियों का चयन करते समय लड़कों को प्राथमिकता देते हैं और संगीत प्रतियोगिता में लड़कियों को प्रथमा, प्र, प्राथमिकता देते हैं। तो यहाँ पे क्या सही होगा? हम बार बार बताएं कि या तो ये आएगा या तो क्या आएगा, पक्षपात आएगा या तो अग्रिम वाला आएगा। इसी तीन चीज़ को आपको याद रखना है, ठीक है ना। तो ये हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, आपको सबको पता है। समाजीकरण का प्राथमिक, प्राथमिक मतलब परिवार, तो परिवार कहाँ दिख रहा है भैया? पहले ही में। और ये सब क्या होते हैं? द्वितीयक होते हैं। अच्छा ये पूछा है, रुको रुको भैया रुको, यहाँ थोड़ा सा ध्यान देना आपको। यहाँ नहीं पूछा है, क्या पूछा है? नहीं पूछा है, तो नहीं के लिए क्या करना है ये देखिए। परिवार भी आता है प्राथमिक में, पास पड़ोस भी आते हैं प्राथमिक में। अब समकक्षी और सरकार की बात आ गई, सर सरकार, कौन सा कारक प्राथमिक नहीं है? आप समकक्षी की बात एक आई है और एक सरकार की, ठीक है। यहाँ पे तो फर्स्ट फैमिली सही है, आस पड़ोस भी सही है। अब इन दोनों में से किसको प्राथमिक कारक के, कौन सा प्राथमिक कारक नहीं है, सरकार या समकक्षी? कह रहा है निम्न से कौन सा कारक सामाजिक का प्राथमिक कारक नहीं है? बताइए भी यहाँ पे क्या सही होना चाहिए। ये क्वेश्चन थोड़ा फंसाने वाला है आपको। इन दोनों में से क्या है? हमको तो लग रहा है सरकार होना चाहिए, आपको क्या लग रहा है समकक्षी? यहाँ देखिए सबसे करीब में कौन आ रहा है, सबसे करीब में समकक्षी आ रहा है, तो इसलिए इसको डाल देते हैं प्राथमिक में, और ये क्या होगा, ये हमारा सही होगा। यहाँ पे ये क्या है, दूर है थोड़ा सा, ठीक ना। समाजीकरण का प्राथमिक कारक पूछ दिया है, लेकिन ये भी नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर भी क्या है यहाँ पे दिया है, तो इसमें से हम डी सही जाएंगे, समकक्षी को छोड़ देंगे, समकक्षी को किसमें ले लेंगे, पहले वाले में, ठीक है। चलते हैं, अब बताइए यहाँ क्या सही होना चाहिए। एक प्रगतिशील स्कूल में दी गई शिक्षा बच्चों को, बच्चों को निष्क्रिय अन्वेषण, निष्क्रिय अनुयायी, अब बताइए सक्रिय अनुयायी होगा या सक्रिय अन्वेषण। देखो ये, ये फॉलोअर्स हैं, ठीक है ना, ये एक्सप्लोर है, समझ रहे हैं ना। तो इसका मतलब होता है खोज करना, और इसका मतलब क्या होता है, किसी को, किसी का नकल करना, मतलब किसी को फॉलो करना। तो यहाँ पे क्या सही होगा, या तो ये या तो बी, या तो ये या तो बी। तो क्या होगा भैया, यहाँ पे ए ही हमारा सही होगा। आते हैं फिफ्टी फोर्टी थ्री। जेंडर एक अवधारणा है, जेंडर एक अवधारणा है, मनोवैज्ञानिक, जैविक, शारीरिक और सामाजिक। तो जेंडर कौन से पढ़ रहे हैं हम, जेंडर पक्षपात पढ़ रहे हैं। जेंडर पक्षपात किसकी अवधारणा है, सामाजिक की, ठीक है ना। जेंडर पक्षपात, लिंग पूर्वाग्रह कौन बनाया हुआ है, समाज ने ही बनाया हुआ है। दिव्यांगता कौन बनाया है, समाज ने ही बनाया हुआ है। अब इसमें बताइए क्या सही होना चाहिए। बच्चे के प्राथमिक समाजीकरण के निम्न में से कौन संस्था जिम्मेदार है? प्राथमिक मतलब परिवार, तो परिवार कहाँ दिख रहा है भैया, फैमिली यहाँ दिख रही है, तो फैमिली हमारी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। अब बताइए यहाँ थोड़ा सा आप दिमाग लगाइए। कक्षा सकारात्मक, सकारात्मक हमने अभी पीछे बताया कि सकारात्मक मतलब रचनात्मक, सकारात्मक मतलब सृजनात्मक, सकारात्मक मतलब वैज्ञानिक दृष्टिकोण, खोजबीन करने की क्षमता या अन्वेषण, ठीक है, ये सब एक ही में आ जाएंगे। सभी विद्यार्थियों को सहयोग, सहभागिता के समान अवसर, अवसर ट्रिक में हमारे होता है, ठीक है। योग्यता आधारित अटल समूह, अटल समूह कहीं ना कहीं बाधित कर रहा है। कक्षा कक्ष में केवल उच्च, केवल से तो काम खत्म हो गया। विद्यार्थियों को किसी भी तरीके से अंक, उच्च अंक प्राप्त करने के लिए उत्तेजित करना, मतलब बाह्य प्रेरणा कहीं ना कहीं, तो बाह्य प्रेरणा अच्छा नहीं होता है, ठीक है ना। तो यहाँ से ये, ये, ये हमको लग रहा है तीनों गलत है, और यहाँ पे क्या सही हो जाएगा हमारा, तब सही हो जाएगा ये।
अवसर देना। बच्चों के समाजीकरण की प्राथमिक संस्था परिवार की दर दिखा, तो परिवार यहाँ है। शब्द का प्रयोग देखो भैया, आ गया अच्छी बात। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। शब्द का प्रयोग जैविक अंतरों के लिए होता है, शब्द जैविक अंतरों के लिए होता है, जबकि इस शब्द का प्रयोग उन विशेषताओं और स्वभावों के लिए होता है जिसे कि एक विशिष्ट संस्कृति पुरुषों और महिलाओं के लिए उपयुक्त मानती है। ठीक है, तो क्या होना चाहिए बताइए भैया? लिंग जेंडर, जेंडर लैंगिकता, जेंडर लिंग, लैंगिकता जेंडर, बताइए। तो यहाँ पे क्या सही होगा भैया? क्या समझ में आया यहाँ पे? लिंग जेंडर, जेंडर लैंगिकता, जेंडर लिंग, लैंगिकता जेंडर। तो यहाँ क्या होगा? सेक्स और जेंडर, ठीक है ना, सेक्स और जेंडर, ना कि जेंडर और लैंगिकता, ठीक है ना। आगे चले, बस खत्म ही होने वाला है, परेशान मत होइए। चार वर्ष की रिया को अब उसके माता पिता ने उसके माता पिता से डांट पड़ी। जब वह सब्जी खाने से इनकार करती है तो प्रतीकात्मक खेल खेलते हुए रिया इस व्यवहार का दोहरा दोहराव अपनी गुड़िया पर करती है। इसका व्यवहार बताइए क्या होना चाहिए? प्राथमिक समाजीकरण, द्वितीयक समाजीकरण, परिपक्वता, अनुशासन क्रम देशन। बताइए सर यहाँ पे क्या सही होगा? तो यहाँ पे क्या होगा? देखो अपने माता पिता से डांट खा रही है ना, तो माता पिता कहाँ पे? घर में, तो कौन से होंगे? प्राथमिक, ठीक है ना। जेंडर सम जन्म से जन्म के समय निर्धारित होता है, आनुवंशिकता विशिष्टताओं द्वारा पूर्व निर्धारित होता है, सामाजिक संरचना द्वारा आरोपित है, एक आंतरिक गुण है। बताइए क्या सही होगा यहाँ पे? तो बताइए सर यह क्या है? जेंडर, ये वहीं से आया ना, जेंडर पक्षपात से ही क्वेश्चन आया है, रूढ़िवादिता से ही क्वेश्चन आया, तो कौन निर्धारित किया है? समाज ने, समाज द्वारा बनाया गया है जेंडर पक्षपात। चले आगे।
पचास। पाँच क्वेश्चन और आपके बचे हुए हैं, इसके बाद क्लास हो जाएगी ख़त्म और आपका पाँच नंबर काम यहाँ से हो जाएगा। प्रगतिशील कक्षा की विशेषता क्या होती है? बच्चों की सक्रिय रूप से सहभागिता, अच्छा लचीला समूह गठन, गतिशील अध्यापक। अध्यापक गतिशील रख क्या करेगा भैया? दंड की बात है या नहीं। अब लचीला समूह गठन, अब समूह की बात क्यों कर रहे हैं? बच्चों को हमेशा क्या होना चाहिए? सक्रिय रूप से सहभागिता। आइए, राशि ने बच्चों की अवधारणाओं के प्रति समझ का आकलन करने के लिए नई विधि का प्रयोग किया। उसने बच्चों से कहा कि वे एक उत्तर के लिए जितना संभव अधिक से अधिक प्रश्न बनाएं। शिक्षण अधिगम का यह क्या है? ठीक है, तो कहीं ना कहीं हम बाल केंद्रित से बात कर रहे हैं, तो क्या होगा? बाल केंद्रित, क्योंकि बच्चे बनाएंगे अधिक से अधिक प्रश्न, तो बाल केंद्रित की बात हो गई। ठीक है ना, अगले पे चलते हैं। आपको इधर उधर ढूंढना नहीं भैया, जो पढ़े हैं थ्योरी उसी के हिसाब से रहिए। आप देखिए यहाँ पे रूढ़िवादिता पहले मिल गया, जेंडर रूढ़िबद्धता है और रूढ़िबद्ध है। अच्छा, जेंडर रूढ़िबद्ध, लचीलापन यहाँ दे दे तो लचीलापन से गलत हो जाएगा, तो जेंडर रूढ़िबद्धता। आप देखते हैं क्या, अध्यापक को उदाहरण देते हुए महिला को नर्स व अध्यापिका दिखाने दिखाने में तथा पुरुष को डॉक्टर। अच्छा, तो क्या है, तो ठीक है, रूढ़िवादिता होनी चाहिए। ठीक है ना, क्या होगा? जेंडर रूढ़िबद्धता। इसमें बताइए क्या सही होगा? प्राथमिक, जहाँ दिखे परिवार, प से परिवार, प से प्राथमिक। स्कूल पास पड़ोस तो प्राथमिक है, ठीक है। परिवार प्राथमिक है, ठीक है। पास पड़ोस प्राथमिक है, ठीक है। यहाँ परिवार और पास पड़ोस दोनों प्राथमिक है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा? सही हो जाएगा। ठीक है। विद्यालय बच्चों को नए व्यवहार और नियम सिखाते हैं और उनके अनुरूप क्रिया को अपेक्षा करते हैं। विद्यालय समाजीकरण की, विद्यालय प्रथा समाजीकरण की द्वितीय है। विद्यालय क्या है? द्वितीय है, द्वितीय संस्था है। आज का लास्ट क्वेश्चन भैया, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। लड़की की तरह न रहो, तुम लड़के हो, तो क्या हो गया भैया? रूढ़िवादिता। ठीक है ना। तो आशा करता हूँ दोस्त आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर अगले वीडियो में हम आपसे मिलते हैं जो टॉपिक बची हुई है उसको लेके। ठीक है, तो हमने बहुत सारा चीज़ कंप्लीट कर लिया है। अब हमको नहीं लगता है कि आप 20-25 से कम नंबर पाएंगे। मतलब जो 15 नंबर की थ्योरी है उसमें आप तो 13 नंबर आसानी से कर ले जाएंगे। यहीं से आपका देखो 2 नंबर प्याजे के पढ़ लिए, 2 नंबर विकास वृद्धि पढ़ लिए, 2 नंबर क्या है आप वो पढ़े थे लेवाइगोस्की, एक हावर्ड गार्डनर पढ़ लिए, एक लॉरेंस कोहलबर्ग पढ़ लिए, और यहाँ से एक आप लिंग पूर्वाग्रह पढ़ लिए, समाजीकरण एक पढ़ लिए, ठीक है ना। समाजीकरण के बाद प्रगतिशील कक्षा पढ़ लिए, तीन टॉपिक आपकी यहीं समझ में आ गई। तो दो दो चार दो छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, हमको लगता है यहीं से आपका क्वेश्चन का काम आपसे हो जाएगा। हमने बहुत सारी चीज़ें कंप्लीट कर ली हैं और हमने टॉपिक वाइज पढ़ा है। आपका एक भी नंबर यहाँ से कटने वाला नहीं भैया, न लिंग पूर्वाग्रह से, न समाजीकरण से, न प्रगतिशील कक्षा मतलब या प्रगतिशील शिक्षा से, ठीक है। और बाकी थ्योरी बीच बीच में जो पढ़ाएं पहले का उसको देख लीजिएगा। चलिए तो फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और वीडियो को लाइक करें और शेयर करें भैया ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, ठीक है। अगर पसंद आता है तो, नहीं पसंद आए तो कोई बात नहीं, ना पसंद आए तो डिसलाइक भी कर दिया करिए। अगर पसंद आए तब लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करिए। चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।